अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज हम यूनिट नंबर फोर का टॉपिक नंबर टू में जो चीज़ देखने जा रहे हैं वो ये देखने जा रहे हैं कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे पास रिसर्च बेस्ड रीडिंग मेथड्स मौजूद हैं। एक मेथड हमने डायलॉजिक मेथड डिस्कस कर लिया। आज हम देखेंगे कि Text Talk मेथड क्या होता है और इसमें टीचर क्या अचीव करना चाहता है। सो, सबसे पहले तो हमारे सामने कि जो टेक्स्ट चैट है या Text Talk मेथड है ये किसने क्रिएट किया था। डेफिनेटली हमारे सामने नाम है बैक के और मैकॉन के और उनके एसोसिएट्स के। उन्होंने इस मेथड को डिवाइस आउट किया था, उसके बाद इस पर रिसर्च करके देखी थी ताकि इसकी इफ़ेक्टिवनेस हमारे सामने आ सके, और उसके बाद ये एक बहुत ही अहम मेथड के तौर पे हमारे सामने है और हम टीचर्स जो हैं इसको इस्तेमाल करते हैं स्पेशली अपने प्री स्कूल के अंदर। टीचर Text Talk को रीड अलाउड के अंदर जब इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो उनका बेसिक मकसद ये होता है बच्चों की वोकैबुलरी को डेवलप करना और वोकैबुलरी इन्हेंसमेंट। इसका मतलब ये हुआ कि जो आप कहानी लेके क्लास में जा रहे हैं आप उसमें ऑलरेडी जो वोकैबुलरी है उसको अंडरलाइन कर लेंगे, उसके बारे में सोचेंगे और आपका मेन ऑब्जेक्टिव ये होगा कि आप इस वोकैबुलरी को बच्चों को मीनिंगफुल तरीके से इंट्रोड्यूस कराएंगे, एक कॉन्टेक्स्ट, एक कहानी, एक नरेटिव में रखते हुए। बच्चे उन वोकैबुलरीज को पढ़ेंगे, आप उनको सुनाएंगे उस कहानी में कि वो जुमलों में कैसे इस्तेमाल होते हैं, किस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल होते हैं, और उनकी अंडरस्टैंडिंग उसके बारे में बढ़ेगी और डेफिनेटली आप बच्चों से इसके ऊपर डिस्कशन भी करेंगे। जब हमारे पास Text Talk का मेथड होता है तो इसके अंदर हम बच्चों को बाआवाज़ बुलंद पढ़ के सुना रहे होते हैं कि मकसद यही होता है कि जो हमारी वोकैबुलरी स्पेसिफिक उस पर हमने बच्चों से गुफ्तो शनीद करनी है, इंटेलेक्चुअल और एनालिटिकल कन्वर्सेशन करनी है, ताकि बच्चे जो हैं उन अल्फाज को प्रॉपरली ग्रैब कर सकें और अच्छे तरीके से उन्हें याद हो जाएं। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आप ऑलरेडी किताब पढ़ लें और उसके अंदर से जो आप वोकैबुलरी बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हैं उस वोकैबुलरी को ऑलरेडी सेलेक्ट कर लें, उसके बारे में अपने दिमाग में क्वेश्चंस लेकर आएँ, एक्टिविटी लेकर आएँ, प्लान आउट करके प्रैक्टिस करके बच्चों के सामने कहानी और वो वोकैबुलरी लेकर आ जाएं। आ, एक क्रिटिकल एलिमेंट इसके अंदर ये होता है कि आप कौन से वर्ड्स जो हैं वो चूज़ कर रहे हैं, आ, कौन सी वोकैबुलरी जो है आप बच्चों को सिखाना चाह रहे हैं। इसके लिए हमारे पास एक अच्छी सी गाइडलाइन मौजूद है, उसको हम पढ़ते हैं। डेफिनेटली हम वो टर्म्स बच्चों को सिखाएंगे जो बच्चों के लिए सीखनी आसान हो, उनकी मेंटल एज के मुताबिक हो, बच्चों से रिलेट करती हों। आ, उन टर्म को जब हम एक्सप्लेन कर रहे होंगे तो उसको इस तरीके से एक्सप्लेन करना है कि बच्चे उसे समझ सकें, वो फेमिलियर हो और इंगेजिंग हो, ताकि बच्चे ना सिर्फ उसको समझें, उनकी अटेंशन आपके ऊपर हो और उनको लगे कि ये टर्म्स हमें याद करना ज़रूरी हैं क्योंकि ये यूज़फुल हैं और ये हमारी कन्वर्सेशन में इस्तेमाल होती हैं। गाइडलाइन है हमारे पास बैक की। आ, उन्होंने हमें बताया कि हमारे पास तीन टायर्स ऐसे हैं जिसके थ्रू हम इंटरेस्टिंग किस्म की वोकैबुलरी बच्चों को कहानियों में आ, सिखा सकते हैं और इंट्रोड्यूस करा सकते हैं।
फर्स्ट टर्म के अंदर हम इस किस्म की वोकैबुलरी बच्चों को इंट्रोड्यूस कराते हैं जिससे बच्चे ऑलरेडी फेमिलियर हैं। मिसाल के तौर पे जो स्कूल बच्चा आ रहा है वो जानता है कि वो बच्चा है और बेबीज़ घर में मौजूद हैं, स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, स्कूल एक वर्ड है, हंगर है, ब्रेक है, सीलिंग है, आ, इस किस्म के जो आम वर्ड हैं, क्लासरूम है, उसके अंदर फर्नीचर है, वाइट बोर्ड है, फ्रेंड्स हैं, लंच बॉक्स है, ये कॉमन वर्ड्स हैं जो बच्चे इस्तेमाल भी कर रहे हैं, वो जानते भी हैं। तो एक तो वोकेबलरी ये होगी कि हमें सबसे पहले आसान और फेमिलियर वोकेबलरी बच्चों को इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए कहानियों के थ्रू। हमारे पास सेकंड वोकेबलरी जो आती है वो टायर टू की आती है। टायर टू में हम ऐसे वर्ड्स इंट्रोड्यूस कराते हैं जो हम कॉमनली इस्तेमाल नहीं करते या वो अभी बच्चों की वोकेबलरी में ऐड ऑन नहीं होते। लाइक कोइंसिडेंस है, लाइक अवॉइड है, लाइक ट्रिवेल है, लाइक सॉल्म है। अब ये वो वर्ड्स हैं जो बच्चों ने अभी शायद नहीं सीखे या अभी उनके लिटरेचर में नहीं आए, तो थोड़े से कॉम्प्लेक्स और डिफ़िकल्ट वर्ड हम उन्हें इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। उसके बाद हमारे पास थर्ड टायर ऐसा आ जाता है जिसके अंदर हम बच्चों को बिल्कुल ही अनकॉमन टर्म्स, कॉन्सेप्ट या टर्मिनोलॉजीज़ जो हैं वो सिखा सकते हैं, आप वोकेबलरी में उनको इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं और वो डेफिनेटली आपके करिकुलम में कहीं से भी हो सकती हैं। आ, मिसाल के तौर पे फोटोसिंथेसिस हो सकती है, मिसाल के तौर पे पेनिनसुलास क्या होते हैं वो हो सकती है, कॉन्टिनेंट्स जैसे वर्ड्स हैं वो हो सकते हैं। सो ये मुश्किल टर्म्स और वर्ड्स हैं, इनको हम सिखा सकते हैं। और इनके सिखाने का तरीक़ेकार क्या है कि हम easy to difficult, simple to complex words की तरफ आते हैं। जब हम तरीक़ों को इस्तेमाल करते हैं बच्चों की वोकेबलरी बेहतर तरीके से डेवलप हो सकती है।